रनवीर सी को जनता गली बोई के रापर से लेकर 83 में कपिल देव तक के किरदार में देख चुकी है और अपने रोल में उनका कमिटमेंट हर बार लोगों को दंग कर देता है अब रनवीर सी के फैंस के लिए एक बहुत ही बड़ी खुश्खबडी आ रही है रनवीर सी से पहले सुपर हीरो शक्तिमान के रोल में नजर आ सकते हैं जी हाँ 90 में शक्तिमान को टीवी पर लेकर आने वाले मुकेश खन्ना ने इसी साल अनाउंस्मेंट किया था कि वो अपने आइकॉनिक किरदार को लेकर भारत की सबसे बड़ी सुपर हीरो फिल्म बनाने वाले है अब रिपोर्ट्स आ रही है कि ये किरदार निभाने के लिए रनवीर सी को ओफर दिया गया है एक रिपोर्ट्स के अनुसार मेकर्स ने रनवीर को फिल्म में शक्तिमान बनाने का ओफर दिया है रनवीर ने अभी ओफर स्विकार तो नहीं किया है मगर वो इस प्रोजेक् में इंट्रोडियूस हुए इस सूपर हिरो किरदार में ननवीर एक नाचुरल करिश्मा लेकर आ सकते हैं अक्टर और उनकी टीम से बातचीत जारी है इस साल फरवरी में ही सोने पिक्चिस ने टीजर वीडियो के साथ शक्तिमान पर फिल्म अनौंस की थी टीवी शो में शक् में देश का कोई लीडिंग सुपर स्टार शक्तिमान का रोल करेगा टीजर में शक्तिमान के नए कॉस्चिम की एक जलक भी दिखाई गई थी जिसे फैंस ने बहुत पसंद किया था अनौंस्मेंट में यह कहा गया था कि यह फिल्म एक ट्राइल लॉजी यानी की तीन पार रोहिट शेटी के साथ रनवीर अपनी फिल्म सरकस का शूट पूरा कर चुके हैं वो भी करन जोहर की रॉकी और रानी की प्रेम कहानी पर काम कर रहे हैं इसके बाद रनवीर सिंबा टू और डाइरेक्टर शंकर की एक फिल्म करने वाले हैं मगर इन दोनों ही फिल्मों का हाल फिल हाल शुरू होने की उम्मीद तो नहीं है